नमस्कार, बहुत स्वागत है jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और आगे के शहरों की तारीखें आ चुकी हैं। किस शहर में आप हमसे कम मुलाकात कर सकते हैं? LUCKNOW, GORAKHPUR फरवरी में ही हम आ रहे हैं, 18 से 23 के बीच में। मिलने के लिए समय सुनिश्चित कर लीजिएगा। आपके सामने नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं, किसी भी नंबर पर कॉल करके व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं और मिलने का समय सुनिश्चित कर सकते हैं। MUMBAI, PUNE, INDORE आदि शहरों के भी डिटेल्स आ चुके हैं, समय ले लीजिएगा। और हाँ, मिल करके सरस्वती औरा कवच भी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरुआत आज के jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
पंचांग माघ माह शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि, चंद्रमा कर्क राशि में, नक्षत्र पुनर्वसु ग्यारह बज के बावन मिनट तक। इसके बाद पुष्य नक्षत्र, जिसमें हमने अभी काजल वगैरह वाला प्रयोग बताया था, योग रहेगा आयुष्मान। तदनुसार दिनांक 14 फरवरी दिन सोमवार। राहुकाल सुबह साढ़े सात से नौ, गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहुकाल नए और शुभ काम के लिए मना करता है। गुलिक काल कहता है कि करिए आप जो करना चाहें, सारे काम आपके बनते चले जाएंगे। मेष से लेकर मीन तक आइए अब जानते हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई में आज अवसर बड़ा मिलेगा, शिक्षा पूर्ण होगा। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल रहेगी। बिजनेस को लेकर रिस्क आज नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, शुभता जरूर मिलेगी। चिंताओं से मुक्ति की संभावना है। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। आज बॉस के साथ कुछ विवाद हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ विचार बहुत अच्छे से मैच करेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन लव लाइफ में उलझन बढ़ रही है। लव लाइफ को लेकर के आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, बहुत शुभ सोचेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं है, दवाइयाँ सूट करेंगी। सोच से ही तो हमारे स्वास्थ्य पे असर पड़ता है। क्या उपाय करना चाहिए? आज का दिन शुभ करने के लिए आटा और चीनी मिक्स करके किसी पौधे के नीचे कागज पर रख दीजिए। क्या नहीं करना है? आज यात्रा लंबी नहीं करनी है। नीला रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, अच्छा दिन है, पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार तकलीफ दे रहा है, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में उलझन बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और पति के मध्य विचारों में आज समानता रहेगी, बच्चों का सुख मिलेगा। लव लाइफ में थोड़ा सा तनाव है, आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा। लव लाइफ में बिल्कुल भी 14 फरवरी है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग सरसों का तेल 3 बूंद पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है आज, दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत 67। मिथुन राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, शिक्षा बहुत अच्छी है, अवसर बड़ा मिलेगा। व्यापार तकलीफ देगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, नौकरी में थमे रहेंगे। सरकारी क्षेत्र आज लेन देन को लेकर के परेशान कर सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को लेकर के आज सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। मिथुन राशि, क्या उपाय करना चाहिए? उल्टी हथेली पर थोड़ा सा आटा रख लीजिए, भगवान विष्णु का ध्यान करिए, पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है आज, अधिक खर्च नहीं करना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत 61। कर्क राशि, शिक्षा में बिल्कुल पूर्णता है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, अवसर बड़े मिलेंगे। व्यापार कष्ट देगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा तनाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहें। दाम्पत्य जीवन कष्ट देगा, पति पत्नी के बीच मुश्किलें आएंगी। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क राशि? ओम गं गणपतये नमः। 11 बार इस मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है आज, उधार नहीं देना है। गुलाबी रंग शुभ है, 49% का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, शिक्षा की स्थिति में सुधार हो रहा है, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी। व्यापार में आई बाधाएं दूर होंगी, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, अवसर बड़े मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र आप पर थोड़ा सा भारी पड़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ समस्याएं बढ़ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए सिंह राशि वालों को? आज माँ दुर्गा को प्रणाम करके एक पीला पुष्प उनके चरणों में रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत अड़सठ, अड़सठ। कन्या राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, हर हाल में शुभता मिल रही है। चिंताओं से बाहर निकलेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार थोड़ा तकलीफ तो देगा आज, रिस्क मत लीजिएगा। शेयर सट्टा वाले ध्यान दें। प्राइवेट सेक्टर उलझन दे रहा है, कुछ समस्याएं गंभीर रूप ले रही हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूल है, परिस्थितियां और अवसर लाभ देगा। दाम्पत्य जीवन आप पर भारी पड़ रहा है, पति पत्नी के बीच थोड़ा सा मुश्किल आएगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, बड़े अवसर मिलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम, जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? सफेद वस्त्र धारण करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। सफेद रंग की शुभता में साठ प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि बढ़िया है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, चिंताओं से मुक्ति दे रहे हैं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर उलझन देगा, प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रहें। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, अवसर अच्छे मिलेंगे, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ आप पर भारी पड़ेगा, लव लाइफ को लेकर के सतर्क रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को पेट और कमर की शिकायत रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है? आज लंबी यात्रा नहीं करना है। बैंगनी रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में बड़े अवसर मिल रहे हैं, किसी तरह की रुकावट नहीं है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल आज पैदा कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर में चिंताएं बढ़ रही हैं। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में रिस्क लेना सकारात्मक रहेगा। कुछ बड़ी उपलब्धि आज हो सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ ठीक स्थिति में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और किडनी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज चने की दाल किसी जरूरतमंद को दान करिएगा। क्या नहीं करना है?
राज नहीं बताने किसी को। ग्रे कलर शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, पढ़ाई में अवसर मिलेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा कर रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ मुश्किलें आ रही हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों में आज समानता रहेगी। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, कुछ तनाव बढ़ रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और घुटने की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? भगवान गणेश को ध्यान करते हुए किसी बुजुर्ग को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? धनु राशि वालों को उलझन नहीं पालनी है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत साठ। मकर राशि, शिक्षा की स्थिति में सुधार हो रहा है, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अनोखा चलेगा, बिजनेस में अवसर बड़े मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर उलझन दे रहा है, कुछ न कुछ समस्याएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और पति के मध्य तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ तमाम प्रकार की गड़बड़ स्थितियां दे रहा है, लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, माइग्रेन और आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? हल्दी का तिलक अपने कंठ पर लगाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज अजनबी से शेयर नहीं करना, अपनों को बता सकते हैं। पीला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। अगली राशि कुंभ, दिनांक 14 फरवरी सोमवार। पढ़ाई तो अच्छी चलेगी, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार भी अच्छा चल रहा है, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर में उलझन बढ़ सकती है। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और पति के मध्य तालमेल बैठेगा, परिस्थितियां पक्ष में है, संतान का सुख मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल है, उलझन बढ़ सकती है। लव लाइफ वाले सावधान रहें तो बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? बजरंग बली का ध्यान करिए और एक बार हनुमान चालीसा पढ़कर अपना दिन आरंभ करिए। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। मीन राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में लाभ होगा, व्यापार भी शुभ है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, प्राइवेट सेक्टर अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, सरकारी क्षेत्र में तनाव है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहें, दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के मध्य सरलता रहेगी, लव लाइफ में उलझन बढ़ रही है, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर किसी जरूरतमंद को आज दाल का दान करिए। क्या नहीं करना है, खाली पेट नहीं रहना है। नीले रंग की शुभता में आज छप्पन प्रतिशत का भाग्य सानिध्य दे रहा है। बढ़ते आगे जानते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष अ, वृषभ ख, मिथुन च अक्षर, मकर भ, कुंभ, माफ कीजिएगा, मिथुन च, कर्क भ, सिंह ट अक्षर, कन्या स, तुला व अक्षर, वृश्चिक फ, धन झ अक्षर, मकर च, कुंभ त अक्षर, मीन र। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं जो सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के कलम से लिखकर अपने पास रखना होता है और दिन को परमानंद में व्यतीत करना होता है। बढ़ते आगे जानते हैं आज की AstroQuiz. ग्रहों में कूटनीति का कारक, डिप्लोमेसी, कूटनीति का कारक ग्रह कौन सा होता है? ए सूर्य, बी शनि, सी राहु, डी गुरु। सही उत्तर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप टेलीग्राम करके अपनी एक हाफ और एक फुल फोटो के साथ भेज दीजिए। कभी भी आपके पास कॉल जा सकती है। भाग्यशाली होंगे अगर आप, किस्मत साथ देती है तो यही होता है। आइए जानते हैं अब आगे आज का एस्ट्रो के बारे में एक ऐसा प्रयोग जो सफलता का आयाम सिद्ध करता है, सक्सेस की। उल्टी हथेली पर थोड़ा सा सरसों का तेल ऐसे रब कर लीजिएगा, बड़ों के चरणों का ध्यान करके, और फिर अपने काम पे निकलिएगा। अब बारी आ गई है कल पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर बताने की और भाग्यशाली विजेता से बात करने की। कल हमने प्रश्न किया था कि निम्न में से सूर्य की नीच राशि कौन सी है। बहुत आसान सा प्रश्न था, शत प्रतिशत लोगों ने लगभग सही उत्तर दिया। साढ़े चार हजार के आसपास टोटल आए हैं और लगभग चौवालीस सौ सत्तर सही उत्तर हैं, बाकी बीस पच्चीस तीस गड़बड़ हैं। सही उत्तर है सूर्य की नीच राशि तुला है, डी। जिस राशि में सूर्य अक्टूबर मध्य से नवंबर मध्य के मध्य रहता है और पितृ ऋण का निर्माण करता है। जितने भी सही उत्तर दिए उन सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं और बधाइयां। अब बात कर लेते हैं उनसे जिसका उत्तर तो सही था ही, भाग्यशाली भी थे। आइए बात करते हैं।
ये हंजुआरी धारा छल छल के तर गया।
हेलो
हेलो।
जी, गायत्री जी।
जी।
गायत्री जी, श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ jyotish disha से।
अच्छा सर नमस्ते।
नमस्ते गायत्री जी, आप आज की भाग्यशाली विजेता हैं।
ओह थैंक यू सर.
कहाँ से बात कर रही हैं आप?
जी पुरुलिया वेस्ट बंगाल से।
वेस्ट बंगाल से। तो गायत्री जी, आपने कैसे जाना कि सूर्य की नीच राशि तुला होती है?
सर वो तुला में जब आते हैं तो उनकी जो मतलब शक्ति जो होती है वो थोड़ी कम हो जाती है।
अच्छा,
और हाँ मतलब वो उनका प्रभाव थोड़ा कम हो जाता है।
तो तो ज्योतिष में रुचि है या फिर ज्योतिषी ही हैं आप, शिक्षा ले रही हैं?
नहीं नहीं वो मैं थोड़ी रुचि है मेरी इसलिए।
अच्छा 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 अच्छा।
जी।
तो क्या करती हैं आप गायत्री जी?
अ, अभी तो मैं बस अ, मतलब पढ़ाई कर रही हूँ।
जी,
और जॉब की भी तैयारी कर रही हूँ।
पढ़ाई मतलब अभी ग्रेजुएशन कर रही हैं आप?
हाँ हो गई है मेरी।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो तैयारी कर रही हैं आप सरकारी नौकरी।
जी हाँ जॉब की तैयारी कर रही हूँ।
चलिए, बहुत खुशी है। आ, किसके विषय में जानना है गायत्री जी आपको?
अ, सर मेरे ही बारे में जानना है।
बोलिए, डेट ऑफ बर्थ बोलिए आपका।
उन्नीस जुलाई
जी
और नाइनटीन नाइन्टी सेवन
जी,
सुबह पाँच बजकर दस मिनट।
कहाँ का जन्म है आपका?
बोकारो झारखंड।
19 जुलाई 97 सुबह 5:10 बोकारो झारखंड।
जी।
आपका कर्क लग्न है और धनु राशि है, चंद्र की दशा है।
हम्म, जी सर।
पूछें क्या जानना चाहती हैं गायत्री आप?
सर ये जॉब के लिए मतलब गवर्नमेंट जॉब होगी या नहीं, कब तक होगी, कुछ ऐसा करियर को लेकर।
सरकारी नौकरी के 90% से ज़्यादा चांसेस हैं
अच्छा।
और ये तो नहीं कह पा रहा हूँ मिठाई बांट दीजिए, लेकिन मिठाई बांटने की तैयारी कर लीजिए आप।
अच्छा तो कब तक सर?
<laughs> 2028 तक आपकी चंद्रमा की दशा है और मंगल ज्योतिष के विज्ञान के माध्यम से भी सरकारी नौकरी का कारक, और आपकी कुंडली में तो दशमेश स्वतः मंगल है, तो चंद्रमा की दशा में मंगल का फल अच्छा मिलता नहीं है।
अच्छा।
तो आप एक काम करिएगा, मंगलवार के दिन व्रत कर लीजिए।
अच्छा। अच्छा मंगलवार के दिन। सर मैं अभी सोमवार का व्रत कर रही हूँ, तो वो खत्म होने के बाद मैं कर सकती हूँ?
वो काहे के लिए? सोमवार क्यों कर रही हैं आप?
सर ऐसे ही थोड़ा मम्मी का तबीयत खराब था इसलिए उनके लिए।
नहीं तो रह लीजिए, कुछ दिन के लिए रह लीजिए, इसके बाद आप इसका मंगलवार का कर लीजिएगा अपने कैरियर के लिए।
अच्छा। अच्छा ठीक है।
आपके दशमेश मंगल है, महादशानाथ से बिल्कुल एंटी हैं,
अच्छा।
तो ये उपाय कर लीजिएगा।
Okay, thank you sir.
और गायत्री मंत्र का जाप भी आपको करना है, इससे भी सूर्य आपका थोड़ा सा बलवान होगा।
अच्छा नहीं सर, वो तो मैं हमेशा करती हूँ, गायत्री मंत्र का जाप मेरा हमेशा रहता है।
हाँ, तभी आप भाग्यशाली हो गई आज। <laughs> सोचा था ऐसे अचानक से फोन आएगा?
सर नहीं सर, हम बहुत दिन से तो सोच रहे थे कि कब मेरी बारी आएगी, पर आज फाइनली आ गई।
हाँ, किस्मत ऐसे चमकती है जब चमकना होता है।
जी सर।
चलिए, खूब खुश रहिए आप, प्रसन्न रहिए और मुलाकात करिए। जमशेदपुर हम आने वाले हैं जल्दी ही।
अच्छा ठीक है सर।
ठीक है, चलिए, कीप स्माइलिंग।
ठीक है, नमस्ते सर।
नमस्ते। आप भी इसी तरह से भाग्यशाली बन सकते हैं और हमसे वार्तालाप कर सकते हैं, अपने विषय में जान सकते हैं, शुभता को प्राप्त कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आज का आयुष्मान भव। तीन पढ़ने वाले बच्चों को कुछ खाने की वस्तु का आज दान करना है और जिनकी 14 फरवरी को मैरिज एनिवर्सरी है, लाल रंग की वस्तु किसी जरूरतमंद को दान करिए। शुभकामनाएं हमारी। परमपिता परमेश्वर आपको सदैव प्रसन्न रखे, आगे लेकर जाए। आज के लिए बस इतना ही। अनुमति चाहेंगे। GORAKHPUR और LUCKNOW की तारीखें आ गई हैं, तारीखें बाकी शहरों की भी आ गई हैं। जिन जिन शहरों में आप हैं, मिलने का समय या सरस्वती और कवच प्राप्त करने का समय सुनिश्चित करिएगा। Have a nice day. नमस्कार, श्री राधे।